दियर स्टूरेंट्स, करेंट आफियर स्पेस समझ से आएं जस की तस ऐस इस बनी हुए है। कल हम लोगों ने 30 कोश्चेंज का एक सेट किया था, इसमें काफी सारे लोगों ने 25, 26, 27, 28 के स्कोर किये। कुछ लोगों ने बॉंडरी लाइन को चुछ हुआ, 20 प्लस स्कोर किया, लेकिन बड़ी संख्या में ऐसे स्टूरेंट्स थे जिन्होंने 10, 12, 14, 8 इस तरह के स्कोर किये। तो ये ऐसा सेक्टर है, ये ऐसे स्टूरेंट्स का गुरूप है, जो दरसल करेंट आफियर्स में पिछड़ रहे हैं। और इसका कारण है करेंट आफियर्स पर उनका इंट्रेस्ट नहीं होना, तयारियों में कहीं कहीं कमी रह जाना। लेकिन इसका उपाय है, अभी देखिए एक महीना है, इस एक महीना में इस सेक्टर में काफी काम किया जा सकता है। करेंट आफियर्स एक ऐसा सिक्टर है, जिसमें अगर थोड़ा सा इंट्रेस्ट बन जाया है, थोड़ा आप मेहनत करने को तयार हो जाया है, थोड़ा सा संसाधनों को जुटा लें, तो इसमें सुधार किया जा सकता है। मेरा यह मानना है कि आप अभी भी दो मैगजीन अगर आप पिछले 6 महीने के अभी भी अच्छे से पढ़ लें, तो काफी बड़ा प्राब्लम सॉल्फ हो सकता है। कोई भी दो मैगजीन, प्रत्योकता दरपन, घटना चक्र, घटना चक्र, इदरिश्टी या इस तरह का कोई भी मैगजीन, आप दो मैगजीन, एक नहीं, दो मैगजीन, मंथली मैगजीन, पिछले 6 महीने का, जून महीने से, आप दो मैगजीन कहीं से भी एकठा कर लें, इ आपने दरपन अगस्त महीने के दरपन से ये प्रश्म उठाए थे जो दूसरे मैगजीन्स में भी हैं अब इसमें भी इसकोर्स बड़ी संख्यामेशातरों के बारे चोधर हैं हमारे कुछ ऐसे इस्ट्रेंट्स जो बहुत अच्छे इस्ट्रेंट्स हैं उन्होंने भी बारे से नहीं पड़ा अब देखें जैसिंडा आर्डें का कल हमने कोशन दिया था निजलेंड की प्रधान मंतरी जिन्होंने अपने पद पर रहते हुए एक बच्चे को जल दिया है ये विशो की दूसरी ऐसी महिला है अब पिक्चर के साथ मैगजीन में इनका ये जुखतना कर में दिया हुआ है तो आप जब मैगजीन से गो थू होंगे उसे आप देखेंगे तो इसके कोशन दियू बनेंगे ये सही है कि यूपीएसी की तयारी करने वाले स्ट्वेंट्स या बहुत और्गनाइज जो तयारी करते हैं वो गवर्मेंट के कुछ वेबसाइट से वहां पड़ते हैं मैगजीन्स लेते हैं डिसकेशन्स में पार्टिसिपेट करते हैं ओनलाइन साधनों को वहां पर जाते हैं वहां से निकालते हैं मैटा तो वे बड़ी अच्छी तयारी कर लेते हैं लेकिन अब एक महीने में आप क्या करेंगे ये बड़ी चुनाओती है और हम करेंगे बीड़ी बी दो मैगजीन्स जून महीने से उठाएं और करेंट के देखें तीस नवंबर तक का इनफरमेशन आपको रखना है 15 दिन पहले एक्जाम के 15 दिन पहले तक का इनफरमेशन आपको रखना चाहिए हमारे पास इसका experience है कि 15 दिन पहले के एकजाम के एक ब वो एक्जाम में आ गया था तो जिसने latest magazine लिया था उसने magazine में picture के साथ हो दिया वा था उसने उसे बनाया काफी लोगों ने कहा किया रहे ये तो पुराना है ये पुराने वाले जो है ये लेकिन 15 दिन पहले ही कुछ दिनों 20 दिनों पहले बदले थे तो वो magazine में आ चुका था recent current affairs का question था ये direct exam में setters ऐसा set करते हैं question कि जब वो set करने बैठते हैं तो just अपने आस पास के दिनों के कुछ अख़बार को उठा लिया कहीं से magazine को उठा लिया और वहां से questions को उन्होंने set कर दिया तो ऐसा होता है 30 November तक June महीना से 30 November तक का current affairs आपको अच्छे से करना चाहिए अभी भी one month मचा है कि current affairs में आपके समस्या है काफी हद तक निश्चत कुछ नहीं है definite नहीं कहा जा सकता है लेकिन संभावना ये व्यक्त की जा सकती है अच्छी उमीदे लगाए जा सकती है अच्छी उमीदे ये है कि अभी भी आप June महीने के magazine को उठाए और हर महीने के उसके बाद के magazines को 30 November तक के दिखे June का मतलब है कि April महीने का उसमें content होगा April मई जून date से दो महीने पीछे के contents होते हैं किसी भी magazine में वो आगे के महीने के उसमें date दिया हुआ होता है magazine में लिखा होगा June उसमें matter होगा April का या June के first week का तो इस तरह से आप June महीने के magazine दो magazine कोई भी उठा लें घटना चकर एक बहुत अच्छी magazine है परत्योकता दर्पन समसामई की महासागर ये सब आप success mirror इस तरह के कोई भी आप magazine जो लोगपरी magazines है आप जानते हैं आप दो magazine उठाएं एक को खतम करें फिर उसी मंत के उसी दूसरे magazine को उसे मंत के आप फिर से पढ़ें और underline करें red pin रखें उसे underline करें आप इसे अगर करेंगे तो मुझे उमीद है कि आपको exam में बड़ा इसका पहले फिट मिलेगा अगर current affairs की समस्याओं से आप ग्रासित हैं ये भी आप जान लें कि किसी भी exam में तीन महीने पहले के current affairs सबसे अधिक होते हैं प्राय है दो से तीन महीने पीछे के current affairs सबसे ज्यादा होते हैं आप BPSC के exam को भी उठा कर आप देखने जो 63 हुई जुलाई में exam हुआ था मार्च अपरेल और मई महीने के questions सबसे अधिक तो दो तीन चार महीने पीछे के सबसे ज़ादे current affairs आपको दिखाए देंगे तो आप इस तरह से करें magazine से जाए पेपर 30 नॉंबर तक अगर आप पढ़ रहे हैं 30 नॉंबर तक पढ़ें 30 नॉंबर 25 बीस नॉंबर तक के questions रहेंगे तो इस तरह से आप कर सकते हैं आप दिमाग में obsession ना बनाएं कि current affairs से नहीं बनता होता तो कुछ नहीं है लेकिन प्रयास करने से सब कुछ होता है आप इस तरह से चलें अभी आप only सिर्फ in magazines को देखें और ठोड़ा सा net का उपयोग करें जो current affairs regular देते हैं और इस तरह से अपने तयारी को आप consolidate कर सकते हैं current affairs के questions आप के बनेंगे देखिए कल जो सेट आया उसमें हमने देखा आपके साथ भी यह हुआ होगा कि हमारे जो सकते अच्छे students थे उन्होंने तीन से चार questions जाने हुए जो जान रहे थे उन्होंने गलत किया और फिर वो कह रहे थे के ये question हम जान रहे थे तो ये बहुत बड़ा धोखा होगा कि आप जानते हुए questions को गलत करेंगे एक तो आपने करिंटेफिस में already थोड़ी बहुत कमी छोड़ दिये और फिर आप जाना हुआ questions mistake करेंगे तो फिर ये double attack हो जाएगा तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा तो ये दोनों चीजों को counter किया जा सकता है revise करेंगे तो questions बनेंगे और जाने हुए questions को हर बड़ा कर हमें नहीं माना है कल ये question था कि एवरेस पर चड़ने वाली सब से उम्रदरास मैक्स है जो older age की महिला कौन सी अब देखिए उसमें शिवांगी पाठक च्वाइस अगर है तो बहुत जल्द हर बड़ा कर जाकर बहुत सारे students शिवांगी पाठक को माना गया क्योंकि तीन दिनों पहले इस तरह कभी एक कोशन आया था जिसमें था कि सब से कम उम्र की महिला लेडी लड़की जिसने एवरेस्ट को फतेह किया वो शिवांगी पाठक है 16 साल की जो नेपाल के रास्ते चड़ी थी तीन दिनों बाद ही दूसरा कोशन आ गया कि एवरेस्ट पर चड़ने वाली सब सेधिक उम्र की महिला अब इस तरह का संगीता बहल हम लोगोंने कलम बनाया है तो इस तरह की कुश्चन्स आपको दिखाये देंगे आपको ऐसा नहों कि पहले चौइस में ही आंसर आपको दिख जाए और लगे कि ये सही है हो सकता है कि आंसर चौथे चौइस में हो हो सकता है कि आंसर ये आप्शन हो पांचवा उप्शन हो तो इसे आपको ध्यान में रखना है आप इस तरह से अगर काम करेंगे काफी कुछ आपके प्राब्लम सॉल्व होगे तो हम लोग इसी तरह से चलेंगे रेगुलर आपका हमारा समबाद चलेगा आप सिर्फ मेहनत करें हमारा आपको साथ रहेगा हम ग्यान है हम लोग इसे डिबेट में रखेंगे चुकर एक्जाम को हमें हर हाल में निकालना है और अच्छी बात यह है कि अभी भी एक महीना ड़ी है तो मेहनत करते रहें हमें इस एक्जाम को निकालना है चाहे जतना भी हमें लेबर करना पड़े टेक क्यार